Hey what is up guys my name is Imran and welcome to my youtube channel So guys, आज इस वीडियो मैं फिर से आपसे बात करने वाला हूँ POCO X2 के बारे में आप हाँ मैं जानता हूँ कि मैंने बहुत सारी वीडियो बना दी बट रिसेंटी एक अपडेट आया था जो कि एक सेकुरिटी अपडेट था और उसमें कुछ बग्स वागर अगर अगर फिक्स किया गया था So मैंने सुझा कि चल्यों एक वीडियो बनाया जहां पर मैं आपको बताओ कि क्या गेमिंग में कुछ और भी जादा इंप्रूब्मेंट हुआ है या फिर नहीं इस वाली वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ आपको एकस्टी गेमिंग के बारे में आफटर अपडेट मैंने यहां पर इसको अपडेट कर लिया यहां पर आप देख सकते हैं कि जो भी मुबाइल फोन हैंगे मेरा यह अप्टू डेट है कोई भी अपडेट नहीं है आज की इस वीडियो में थोड़ा सा मैं अलग करने वाला हूँ आज मैं सोच रहा हूँ कि इसमें हम जी एफेक्स टूल का यूज करेंगे एंड उसकी जो भी सेटिंग है उसको हाई करेंगे यानि कि जो भी मतलब जितना मैक्स जा सकता है उतना मैक्स हम लोग जाएंगे एंड उसके बाद हम लोग गेमिंग करेंगे एंड फिर देखेंगे कि इसका टेंपरेचर कितना होता है कितना हीड होता है एंड क्या फ्रेम ड्रॉप अगेरा होता है या फिर नहीं सो चलिए शुरू करते हैं फटाफट से यहां पर मैं टेंपरेचर नापने के लिए यहां पर मैं एक डाउनलोड किया हूँ सेप्पीउ कुछ करके है सेपु तेंपरेचर बताराता है बैटरी का तेंपरेचर वोdar है इसका टेंपरेचर है फोडिवान डीली सेचेज्स का का सेप्रेचर सो एंड' जीएफट टूल की बात करने यहां पर मैं यह वाला जो GFX टूल है बहुत दिनों से यूज़ करता आ रहा हूँ बैटल ग्राउंड एडवांस ग्राफिक टूल एंड मुझे इससे कोई इस्यू नहीं हुआ है और मैं बहुत दिनों से इसको यूज़ करता हूँ यहां पर आप देख सकते हैं कि जो ग्राफिक क्वालिटी उसको भी मैंने HDR पर रख दे है मतलब हाइस जा रहा है रिजूलुशन को मैंने हाई पर रखा है कर रिस्टाइल को मैंने रियलिश्टिक पर रखा है फ्रेम रेट को मैंने 60 पर रखा है एँड शेड़ेंडर को मैंने हाई पर रखा है या फिर रखा है करते है इसको अपलाई एड शुरु करते है पबजी को अब पब जी तो ओपन हो गया आप यहां पे मैं आपको सेटिंग देखायाता हूँ यह ग्राफिक और यहां भी आप देख सकते हैं कि HDR प्लस एक्ष्ट्रीम सेटिंग है इस से उपर तो कोई भी मुबाइल फोन जितना भी आप 865 वा लवन प्लस 8 प्रो या फिर समसंग एलक्सेश 20 अल्ट्रा जो भी ले ले इस सेटिंग से उपर कोई भी स्मार्ट फोन नहीं जाता है यह है मैक सेटिंग पबजी की जो कि आप खेल सकते हैं इसी सेटिंग में हम लोग खेलेंगे अभी देखो जो स्मूधने से वो नेक्स्ट लेवल की अभी है एंड मैं खेलूंगा TDM मैच बिकास मुझे TDM मैच पसंद है एंड क्लासिक मैच थोड़ा सा लंबा हो ज सेटियू एंड 35 पर ही है बैटरी एंड गाइस देखो गेंप्ले को जजमत करना विकॉस गेंप्ले हर लोग का उतना अच्छा नहीं होता एंड आप सबसे पहले मैं बात करता हूं इसकी एक्स्पिरेंस की अब गाइस देखिए इतना स्मूध यह मुझे अभी फीर हो रहा तो अगर एक्स्पिरेंस की बात करने उसको गाइस एक्स्पिरेंस तो बहुत ही स्मूध है यानि कि अभी कोई भी ऐसा प्रेम डॉप तो नहीं है विचली गेंपी ले देखो और थोला सा एंज्वाई परो एक्स्पिरेंस का एक्स्पिरेंस अब हम हार चुके है औफिशली हम लोग हार चुके हैंड मैंने किल की है यह naj हाट के मतलब अए यहां पर नीचोरड हे कहां में गया है यह तु हम लोग है यह अब यहां पर घर आपको शुका है यह काफी अच्छी सी, मैं महसूस कर पा रहा हूँ एक गेम और खेलेंगे, अब देखते हैं कि अभी तो 43 and 40 degree Celsius यह से CPU and battery बट एक गेम और खेलेंगे and उसके बाद देखेंगे, क्या है इसका final temperature and frame drop होता है अभी तर कोई frame drop नहीं हुआ है, अभी तर कोई frame drop नहीं हुआ है, सिफ heat हुआ है बट जो performance है, वो consistent हमें मिल रही है and काफी ज़्यादा अच्छा चल रहा है and अब देखते हैं next वाले game में कैसा इसका experience होता है and performance की बाद करूं, अभी भी performance बहुत ही अच्छी, वैसा ही smooth मुझे मैंसुस हो रहा है जैसा कि मैं first time खेला था and कोई frame drop नहीं, कोई stutter नहीं, काफी ज़्यादा अच्छा है बट थोड़ा सा warm हो चुग है, जो कि मुझे मैंसुस हो रहा है back side में बट अगर आप बैक और लगाई खेलेंगे तो उतना जाद आपको समय नहीं का because मैं अभी without Mac case उसकर रहा हूँ ओ भाई, साला लेटा हुआ है, साफ बना हुआ है साफ बना हुआ है, साफ बट कोई नहीं चले मरी गे रख पाई दो अचले मरी गे लख फाई लगी अचले अचले एल्टेच मेंने बहुत जाद आधा उर बकॉज मैं ने बट जादा बटन इसको बढ़ा कर रखा हुआ है अचले बट भूआ है यह भी गया वह शिट यार शिट मारती है अभी हम लोग लीट कर रहे है विगाज हम लोग 19 पे हैं वो लोग है 15 पे एक्सपिरेंस अभी मेरा काफी साथा बेटा रे कोई लाग या फिर कोई फ्रेम ड्रॉप कुछ भी ऐसा इस्टेटर नहीं हुआ है जो हीट वह नॉर्मल जैसी थी वैसी अभी भी विल्ट विलसी देखते हैं कि कैसा रहता है अ टेपरिचर एंड क्या ओ शिट यार शिट दो दो बंदे ने माम लिया जबहुँ जबर्दस बसक्तर की दो बंदे ने मुझे लिया था एंड फिर भी मैं बज गिया है आपी ज्यादा इंट्रेस्टिव एड़ी दो नहीं एक मैं श्यारा एक मैं जीता एंड मैंने किल की है अल्मोस्स आइधिंक बारा या तीरा किल मैंने की है सो या बारा की लिए 1.4 की केड़ी है एक्सपिरियंस की बात करूं सो गाइस दो मैंने मैंच केला एंड अल्मोस्स यो वीडियो है मेरा 20 मिनिट से उपर का हो गया है आप कट पीट करके देखेंगे तो आपको उतना जाद लंबा नहीं लगेगा सो अब मैं बात करूं एक्सपिरियंस की तो गाइस मुझे तो अभी तक कोई भी फ्रेम ड्रॉप नहीं दिखा एंड हीटिंग की बात करूं सो हीटिंग तो थोड़ी सी बस जादा हो गई है 45 पे चली गई है बैटरी एंड 40 पे ही CPU अभी 40 पे ही है तो हीटिंग जैसा था अभी वैसा ही जैसा एक गेम पे था वैसा ही सेम अभी भी हीटिंग है और कुछ खास नहीं है बट आप यह भी देखिए कि जो सेटिंग है वह बहुत ही जादा अल्ट्रा हाई है तो अगर मैं finally बात करूँ तो आप definitely खेल सकते हैं बहुत जादा competitive gaming अगर आप करेंगे यानि कि अगर आप 2-3 घंटे खेलेंगे तो हाँ हो सकता है कि frame drop हो बट फिलाल अभी की time पे तो काफी सदा मुझे अच्छा लगा आप दो गए मैंने 20 मिनिट आप ऐसे मैं अभी यह video बना रहा हूं तो ठीक है मैं आपको दिखा देता हूं बट एक्च्वल में जब मैं gaming करता हूं यानि कि जब मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता हूं एक दो घंटे तो guys मैं अगर मैं अपने personal opinion की बात करूँ so मैं जाद तर HD and extreme पे खेलता हूं तब भी मैं JFX को use करता हूं and 68 pace मुझे achieve हो जाता है so जब मैं HD भी खेलता हूं तब मैं 2-3 घंटे भी अगर खेलता हूं तो जो हीट हो सिफ इतना ही हीट होता है जिसा की अभी है and जादा तर मैं HDR पे नहीं खेलता है because इतना जादा मुझे CPU को निचोड़ना नहीं होता because जितना capable ही उसके अंदर जितनी power ही उतना ही लोग हो भी जादा बेटार है because अगर कोई बंदा 20 kg अगर उठा सकता है and जबर दस्ते आप उसको 25 kg उठाने को कहोग हो तो definitely उसको थोड़ा सा दिक्कत होगी उठाने में and थोड़ा सा उसको जादा अपना effort लगाना पड़ेगा so finally guys अगर मैं बात करेंगे तो definitely gaming आप काफे जादा अच्छी कर सकते है and issue मेरी हिसाब से कोई भी जादा नहीं होगा and आपको एक अच्छा experience मिलने वाला and hitting की बात करें तो guys कुछ जादा खास overheat नहीं हुआ and हाँ अगर आप setting को कम करेंगे यानि कि अगर आप basic या फिर balance वगरा पर खेलेंगे तो hitting नहीं होता यह मैंने personally देखा हुआ and अगर आप smooth पर खेलेंगे या फिर extreme पर खेलेंगे या फिर balance वगरा पर खेलेंगे तो उतना जादा गरम दी होता चाहिए आप 2 घंटे भी gaming कर ले but वहीं पर आप setting को बहुत जादा enhance करें खेले तो definitely गरम होता है so yeah guys इस video अगर आपको यह वाला वीडियो अच्छे लगाओ से इस video को like करें like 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 and यह वाला वीडियो में facecam नहीं बना रहा हूँ तो उसके लिए sorry but overall video अच्छे लगाओ से like करें share करें subscribe करें बैं मैं मिलता आपसे next video में कुछ है से interesting and exclusive videos के साथ तब तक के लिए bye bye peace